दोस्तों, बिहार सिविल कोर्ट में प्यून की बहुत सारी वैकेंसी आई है। जी हाँ दोस्तों, टेंथ लेवल की वैकेंसी है। बहुत दिनों के बाद टेंथ लेवल की वैकेंसी देखने के लिए मिली है और अच्छी खासी वैकेंसी है बिहार सिविल कोर्ट में। आपको हेडिंग में दिख रहा होगा, ये जो नोटिफिकेशन है इसमें लिखा हुआ है डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज पटना, उसके अंतर्गत जो है पियून का या ऑर्डरली का ये इसमें पद है। आज इसके बारे में कंप्लीट हम आपको नोटिफिकेशन के ऊपर चर्चा करने वाले हैं कि इसका सिलेक्शन प्रक्रिया क्या होगा, सैलरी कितनी है, कितने एज के लोग बढ़ेंगे, इसमें क्या एग्जाम है कि मेरिट से बनने वाला है। टेंथ पास लोगों के लिए ये मात्र वैकेंसी है और वैकेंसी कितनी है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी है। बहुत ज़्यादा बोले तो सोलह सौ तिहत्तर पद है। एक हज़ार छः सौ तिहत्तर पद के लिए पियून की बहाली होनी है, मात्र दसवीं पास। पहली बात आपको बताना चाह रहा हूं, ये बिहार सिविल कोर्ट में इसकी नौकरी लगने वाली है। जो भी इसके एप्लीकेशन फॉर्म को भरेंगे और इससे नौकरी प्राप्त करते हैं तो उसको जॉब एज अ पियून, यानी कि पियून का पद है, पियून का पद उसको सिविल कोर्ट में लगने वाला है बिहार के अंतर्गत। देखिए, इसका नोटिफिकेशन संख्या चार दो हज़ार बाईस है। इसके बारे में आपको हम हर एक चीज़ क्लियर करके बताते हैं। जो भी चीज़ें हैं आपको जाना ज़रूरी है। यदि आप टेंथ लेवल के डिग्री प्राप्त किए हैं, टेंथ पास है, तो आप यह फॉर्म को क्यों भर सकते हैं और क्यों नहीं भर सकते हैं, कौन-कौन भर सकता है, कौन नहीं भर सकता, इसकी तमाम जानकारी हमने इसमें डिटेल से आपको बताई है। बहुत बड़ी वैकेंसी है, टेंथ पास बहुत सारे बच्चे हैं जो कि जॉब के तलाश में रहते हैं, तो उसके लिए यह वीडियो खास है क्योंकि इसमें हमने टेंथ पास लोगों के बारे में जो ये वैकेंसी है इसके बारे में कंप्लीट चर्चा करी है। तो पहला बात है कि यह सोलह सौ तिहत्तर पद के लिए वैकेंसी है, पियून का पद है। सैलरी लेवल क्या होने वाला, देखिए लेवल वन अट्ठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ प्लस जो आपका अलाउंस है वो मिलने वाला है। सैलरी भी इसका अच्छा खासा होने वाला है। दूसरा है, इसके एप्लीकेशन फॉर्म को आप ऑनलाइन के माध्यम से भर सकते हैं। जो सिविल कोर्ट पटना का वेबसाइट है, ये वेबसाइट यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप, इस वेबसाइट के ऊपर आपको जाकर के फॉर्म को फिल करना होगा ऑनलाइन माध्यम से, यानी कि कंप्यूटर के माध्यम से इसको फॉर्म भरना है। कोई कागज़ पेन के माध्यम से आप भर के डाक के मार्फत से उसको आप नहीं भेज सकते हैं, वो आपका वैलिड नहीं है। इसको आप ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म भर सकते हैं, वेबसाइट यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद की बात करें, डेट की बात करें, इंपॉर्टेंट डेट कहने का मतलब ओपनिंग डेट, यानी कि शुरुआती डेट क्या होने वाला है। देखिए, opening date of online registration of application form बीस नौ, यानी कि बीस सितंबर 2022 से यह स्टार्ट होकर के आपको 20 अक्टूबर 2022 एक माह के लिए एप्लीकेशन पोर्टल ओपन होगा। आप 20 सितंबर से 20 अक्टूबर के बीच इसके एप्लीकेशन फॉर्म को आप ऑनलाइन माध्यम से भर सकते हैं। स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है और opening date of online registration बीस नौ और last date of submission of application form बीस दस दो हज़ार बाईस रात के बारह बजे तक आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म को ऑनलाइन के माध्यम से भर सकते हैं। अब है क्वालिफिकेशन के बारे में क्या क्या आपको चाहिए होता है। तो सबसे पहली बात है कि candidate must be a citizen of Indian, ये यानी कि ये जो कैंडिडेट इसको भरेंगे, जो भी अभ्यर्थी इसके फॉर्म को भरेंगे, वह इंडिया का नागरिक होना चाहिए। इंडिया के बाहर के लोग इसके फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। नंबर बी में the candidate must possess the minimum qualification of matriculation या 10th पास, यानी कि उसको मात्र मैट्रिक पास होनी चाहिए, मात्र टेंथ दसवीं पास यदि है तो वो इस फॉर्म को भर पाएंगे। इसके साथ में कोई एक्स्ट्रा कुछ भी क्वालिफिकेशन नहीं, टाइपिंग हो या कंप्यूटर नॉलेज हो, कुछ भी नहीं चाहिए, आपको सिर्फ 10th पास होनी चाहिए। नंबर सी में candidate must be medically fit, वह मेडिकली तौर पे बिल्कुल फिट होनी चाहिए। मेडिकल तौर पे यदि उसका कुछ गड़बड़ी पाया जाता है, बीमार पाए जाते हैं, तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है, यानी कि बिल्कुल हेल्दी लोग, स्वस्थ लोग ही इसके फॉर्म को भर पाएंगे। नंबर डी की बात करें, candidate must be a good moral character, यानी कि नैतिक, नैतिक चरित्र उसका बिल्कुल अच्छा होना चाहिए, बेटर होना, गुड होना चाहिए। वही लिखा है मॉरल कैरेक्टर के बारे में कि उसके पास कोई क्लेम, कोई केस वगैरह कुछ भी नहीं होना चाहिए। तो नेट उसका जो कैरेक्टर है बिल्कुल वेल होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है पेपर आपको कैरेक्टर का सर्टिफिकेट भी आपको पेपर वेरिफिकेशन में मांगा जाएगा, तो इसके लिए वो भी आप बना लेंगे। उसके बाद क्या करा नंबर 3 में, the candidate are advise to keep the print out of the online submission. कहने का मतलब कि आप जो अप्लाई करेंगे उसका एक प्रिंट आउट करके रख लेंगे, हालांकि सब लोग रखते ही हैं, लेकिन इसमें स्पेशली यह इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आपको उसका जो प्रिंट आउट है, keep a print out of submission application form, उसको आप रखेंगे, क्योंकि यह आपको इंटरव्यू के काम में देखा जाएगा, मांगा जाएगा आपसे, तो इसीलिए इसको आप ऑब्वियसली इसको अच्छे तरीके से इसको स्टोर करेंगे, अपने घर में रखेंगे आप, इसका पीडीएफ भी रख लेंगे ताकि आपका यदि हार्ड कॉपी हरा भी जाता है, खो भी जाता है, तो आप उसके पीडीएफ से उसको फिर से प्रिंट कर सकते हैं। उसके बाद क्या कहा गया है नंबर 1 में, देखिए यहाँ पर कुछ कुछ इंस्ट्रक्शन जो है, the candidate are required to write the declaration mention, यानी कि डिक्लेरेशन आपको एक लिखना पड़ेगा फॉर्म में। वह क्या है, आपके ऑन हैंड राइटिंग, आपके खुद के अपने हाथों से लिखना पड़ेगा, ब्लैक इंक वाले पेन से, काला कलम से आपको आपके राइटिंग में डिक्लेरेशन लिखा करके फॉर्म में सबमिट किया जाएगा। वो डिक्लेरेशन देखिए ये होने वाला है। देखिए यदि आपको अंग्रेजी में लिखना है तो ये वाला चीज़ को आप लिखेंगे, हिंदी में लिखना है तो इस चीज़ों को आपको लिखना होगा। और उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय इसको स्कैन करके अपलोड भी करना पड़ेगा। ये बात अभी ही ध्यान आप दे दीजिए। और ये विद्यार्थी के खुद के अपने राइटिंग से होनी चाहिए और ब्लैक पेन यानी काला कलम से आपका होना चाहिए, ब्लू या कोई और पेन नहीं चलने वाला है।
वही कह रहा है। उसके बाद नंबर टू में क्या कह रहा है, candidate will have to upload their scan photograph and signature in black ink, यानी कि आपको कलर फोटोग्राफ स्कैन करके अपलोड करना है और सिग्नेचर देखिए यहाँ लिखा हुआ है इन ब्लैक इंक, काला कलम से साइन करके आपको अपलोड करनी है। बहुत सारे कंप्यूटर वाले या फिर कैफे वाले जो नए नए हैं इस सब चीज़ों को पढ़ते नहीं है, सिर्फ कोई भी पेन आगे में मिला धड़ाक से साइन करके उसको स्कैन करके अपलोड कर देते हैं, या जो भी बंदे खुद से फॉर्म भरते हैं मोबाइल से फोटो खींचते हैं सामने में कोई कलर से पेन करके और उसको अपलोड कर देते हैं, तो उन्हीं सब समस्या से उसका बाद में फॉर्म रिजेक्शन का खतरा बढ़ जाता है, फॉर्म रिजेक्शन हो जाता है। यदि आपको यहाँ पर ब्लैक इंक कह रहा है तो आप ब्लैक इंक से करिए ना मेरे देश, तीन चार पाँच रुपया में तो पेन मिल जाता है ब्लैक कलर का, वो आप खरीद के आप रखिए, उसके आप स्कैन करके उसको अपलोड करेंगे। उसके अलावा क्या कर रहा है नंबर थ्री में, after fill fill up necessary details candidate will have to process the submit button, यानी कि आपको जब रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरेंगे तो आपको कंप्लीट डिटेल्स भरने के बाद सबमिट कर देना है और रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा। मिलने के बाद आपको मेक पेमेंट करना है। ये तो सेक्शन जो है, ये तो फॉर्म जो भरेगा उसका है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको हम अभी बताने वाले नहीं है, क्योंकि उसमें हम जब फॉर्म भरते हुए आपको बताएंगे कैसे कैसे क्या क्या कहाँ एंट्री करना, कैसे बताना, कैसे फॉर्म खुद से आप भर सकते हैं, तो वो वाला वीडियो को आप जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें हम आपको कंप्लीट डिटेल्स बताने वाले हैं। तो उसके लिए अभी आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वो वीडियो आपको मिस ना हो जाए। अब बात कर लेते हैं एज की बात, ये बड़ी बात है ना एज। तो एज लिमिट क्या कहा गया है, एक नौ दो हज़ार बाईस, एक सितंबर दो हज़ार बाईस को किसी भी कैंडिडेट का मिनिमम और मैक्सिमम जो एज है वह निर्भर करेगा। यानी कि एक नौ, एक सितंबर को कैंडिडेट का एज अट्ठारह वर्ष सभी कैटेगरी का हो जाना चाहिए, लेकिन अधिकतम उम्र में कैटेगरी वाइज उसको छूट भी मिला है। क्या छूट मिला है, यदि आप अनरिजर्व मेल यानी कि जनरल के मेल आते हैं तो अधिकतम आप सैंतीस वर्ष तक भर सकते हैं। यदि आप जनरल के फीमेल हैं तो तीन वर्ष का छूट है चालीस साल तक। यदि आप ओबीसी यानी कि बीसी वन बीसी टू के कैंडिडेट है आप हैं, मेल हो या फीमेल हो, तो चालीस साल तक के एज भर सकते हैं। यदि वही आप एससी एसटी के कैंडिडेट हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, तो बयालीस साल के एज तक के इसको एप्लीकेंट को इसको फॉर्म को आप भर सकते हैं। तो वह भी डेट एक सितंबर दो हज़ार बाईस को आपको मिनिमम अट्ठारह साल और मैक्सिमम कैटेगरी के हिसाब से आपको जो छूट मिलता है वो आपको होनी चाहिए। छूट क्या है वो देखिए, छूट इसमें आपको सैंतीस साल है। सैंतीस साल के अलावा जो आप देख पा रहे हैं इसमें तीन साल का छूट ओबीसी के लिए और पाँच साल से छूट एससी एसटी के लिए मिल जा रहा है। उसके अलावा आगे बढ़ते हैं और क्या चीज़ है इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं क्या चीज़ है।
देखिए एग्जामिनेशन फ़ी की बात कर लेते हैं हम लोग। एग्जामिनेशन फ़ी, आप जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे इसका एग्जाम फ़ी क्या होने वाला है। Candidate are required to pay examination fee only through online mode. आप इसके ऑनलाइन पेमेंट को ही कर सकते हैं, ऑफलाइन पेमेंट इसमें नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको ऑनलाइन माध्यम से ही पेमेंट करना होगा। अब कितना पेमेंट है तो general B C one, B C two, E W S, इसके लिए छः सौ रुपये का पेमेंट रखा गया है। वही बात करें एस सी और एस टी और विकलांग यानी हैंडीकैप्ड यानी फिजिकली हैंडीकैप्ड जो बंधु हैं और S C S T category, उसको तीन सौ यानी कि सीधा उसका आधा रखा गया है, यानी कि <coughs> जनरल, ई बी सी, बी सी और ई डब्ल्यू एस छः सौ का पेमेंट, वही एस सी एस टी और दिव्यांग के लिए तीन सौ का पेमेंट रखा गया जो कि ऑनलाइन माध्यम से होना है। उसके अलावा हम लोग बात करें इसके दो मोड में इसके होने हैं सभी चीज़ों को, जो प्रक्रिया है इसका सिलेक्शन का दो मोड में। पहला आपका रिटन टेस्ट है जो कि पचासी मार्क्स का होगा, आपको तीस नंबर लाना होगा क्वालिफाई करने के लिए। हालांकि ये तीस नंबर लिखा गया कि आपको क्वालिफाई कर जाएंगे आप, लेकिन कट ऑफ इसका ऊंचा जाता है, तो इसीलिए आप तीस नंबर के लिए आप एग्जाम देने नहीं जाएं, आप अच्छा सा एग्जाम देने जाएंगे ताकि बढ़िया होगा। और इंटरव्यू आपको पंद्रह मार्क्स का होने वाला है, जिसमें छः नंबर इसको क्वालिफाई क्वालिफाइंग रखा गया है। लेकिन इसमें दस जो एक्स्ट्रा इसमें देखिए, इसमें हम लोग बात करते हैं the question of written test of 85 marks shall be tenth standard level, यानी कि ये जो क्वेश्चन आपका टेंथ लेवल का होने वाला है, इसमें जो भी एग्जाम में इसका क्वेश्चन का स्टैंडर्ड होगा वो टेंथ लेवल का होने वाला है, जिसमें कि <coughs> हिंदी आपका 35 मार्क्स का, अंग्रेजी आपका 15 मार्क्स का, मैथमेटिक्स आपका 35 मार्क्स, 35 मार्क्स का, यानी कि कह सकते हैं तो पचासी मार्क्स का जो एग्जामिनेशन आपका होने वाला है वह इन्हीं तीनों से, यानी कि हिंदी, इंग्लिश और मैथ से इसका सिलेबस है। सिलेबस हिंदी पैंतीस मार्क्स का, अंग्रेजी पंद्रह मार्क्स का और मैथमेटिक्स पैंतीस मार्क्स का, जो कि टेंथ लेवल का मात्र होने वाला है। इसके अलावा और भी जो आपके जानने वाली बात है, स्पेशल स्किल को थोड़ा सा इसमें बढ़ावा दिया गया है, दस नंबर उसके लिए रखा गया है, जो कि देखिए इसमें क्या है, इलेक्ट्रीशियन है, कारपेंटर है, कुकिंग का नॉलेज रखते हैं, बार्बर है, प्लम्बर है, ये सबको थोड़ा सा गार्डनर है, या इस सब के बारे में थोड़ा सा उसको दस नंबर का एक्स्ट्रा वेटेज मिल सकता है, ये भी इसमें कहा गया है। उसके बाद क्या कहा जा रहा है, जितना सीट है उतना तो फर्स्ट लिस्ट में वो आपको कॉल करेंगे ही इंटरव्यू के लिए। उसके अलावा बीस परसेंट जो रेस्ट बचे हुए कैंडिडेट हैं उसको भी वो रखेंगे सेकेंड लिस्ट में आने के लिए, वो लोग वेटिंग में रहेंगे। उसके अलावा नंबर नाइन्थ में क्या कहा, the candidate will have to download admit card from the website of the civil court Patna by entering their registration number and hard copy of the same will not be sent to them. यानी कि कहा जा रहा है इसका एडमिट कार्ड निकालने के लिए आपको वेबसाइट पर जाकर के रजिस्ट्रेशन नंबर से आप इसके एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेंगे। इसके हार्ड कॉपी यानी कि एडमिट कार्ड आपको डाक या किसी और माध्यम से आपको भेजा नहीं जाएगा, इसको आपको ऑनलाइन के माध्यम से ही निकालना होगा। इसीलिए इसको आपके रजिस्ट्रेशन नंबर या इसके रिसीविंग को जरूर अच्छा से अच्छा करके रखेंगे। उसके अलावा the corrigendum और attendant the advertisement it may made यानी कि कहने का मतलब इतना ही नॉलेज था जो कि इस वैकेंसी के जो ये डिटेल्स है इसको जानने के लिए। यानी कि फिर से एक बार रिकैप कर ले, ये टेंथ लेवल की वैकेंसी है, मात्र टेंथ लेवल की। इंडिया के किसी भी कोने के लोग इसको भर सकते हैं, किसी भी बोर्ड के लोग इसको भर सकते हैं। साथ में इसका पेमेंट छः सौ रुपया एस सी एस टी के लिए मात्र तीन सौ और जनरल ओबीसी के लिए आपको छः सौ का पेमेंट रखा गया। एज भी सत्ताईस साल तक दिया गया है। यदि आप किसी आरक्षित कैटेगरी से यानी कि ओबीसी से आते हैं तो तीस साल तक और बत्तीस साल तक आप भर सकते हैं। सॉरी, तीस साल बत्तीस साल गलती बता दी हमने। हम क्या बता रहे हैं आपको, इसका जो क्वालिफिकेशन है वो थर्टी सेवन, जो एज की बात करें हम लोग, तो एज इसका थर्टी सेवन तक है और चालीस साल तक ओबीसी के लिए और बयालीस साल तक एस सी एस टी के कैंडिडेट इसको फिल कर सकते हैं। एज भी अच्छा खासा दिया गया है। और जो भी कंप्लीट प्रक्रिया है वह 20 सितंबर से लेकर के 20 अक्टूबर के बीच एक माह का समय दिया गया। उसी एक माह एक माह के अंदर इसके एप्लीकेशन फॉर्म को आप ऑनलाइन के माध्यम से फिल कर सकते हैं। सोलह सौ तिहत्तर इसमें पद है। और सैलरी की बात जहां तक की जाए, अच्छी खासी सैलरी इसमें लेवल वन का दिया गया, अठारह हज़ार प्लस से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक का इसमें पेमेंट जाएगा। वो भी आपको प्यून की वैकेंसी है, 10th Pass Peon की वैकेंसी है। दोस्तों आशा करता हूँ कि इस वीडियो के, के मार्फत से आपको बहुत अच्छी खासी खबर मिली होगी। यदि इस तरह की और भी नोटिफिकेशन आपको चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि और भी आने वाले जो भी नोटिफिकेशन होते हैं, इस तरह की वैकेंसी होती है, उसकी जानकारी आपको हमारे चैनल से मिलती रहेगी। धन्यवाद।